अमेरिकी रिपोर्ट में दावा भारत में कोरोना से करीब पचास लाख लोगों की मौत राजस्तान की मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने ली कानून व्यवस्ता की समिक्षा बैठक सोशल मीडिया पर निगरानी भड़ाई की सरकार देश भर में मनाई जा रही है बखरी राष्टपती प्रधानमंत्री सहित कई नेताओं ने दी मुबारक बाद जैपूर के ईदगा में नहीं हुई सामुहिक नमाज राजस्तान में धीवी पड़ी मानसून की रफ्तार मौसं दुभाग ने कहा दो दिन बाद फिर बर्सिंग के बाद है भारत दूसरी लहर में ही कोरोना का विक्राल रूप देख चुका है भारत में भले ही सरकारी आंकडों के हिसाब से करीब 4 लाग से अधिक मौते हुई हो मगर अमेरिकी रिपोर्ट में इस से 10 गुना अधिक होने का दावा किया है अमेरिकी शोद समूगी रिपोर्ट में दावा किया गया है कि भारत में कोरोना महामारी से 34 से 47 लाग मौते हुई है जो कि केंडर सरकार के आंकडों से 10 गुना जाता है पश्चिम बंगाल की मुक्य मंतरी ममता बनर जी और त्रणमूल कॉंग्रेस आज राष्ट्रिय इसतर पर शहीद दिवस मनाएंगी टीमसी की गठन के बाद से हर साल 21 जुलाई को शहीद दिवस की रूप में मनाया जाता है लेकिन कोरोना के चलते पिछले साल त्रणमूल ने शहीद दिवस को सांकेतिक तौर पर मनाया गया था इसे पश्चिम मंगाल की राजनीती में बड़ी जीत के बाद मुक्यमंत्री मम्ता बनर जी की राष्ट्रे राजनीती में अपनी जमीन तयार करने की कोशिश मानी जा रही है पंजाब कॉंग्रेस नव नियुक्त प्रधान अवजोट सिंग सिद्धू आज अमरित्सर में पहली बैठक बुला कर शक्ती प्रदर्शन करेंगे पार्टी के आदे से जादा विधायक इस बैठक में नजर आएंगे इस दोरान टकसाली नेताओ की खामोशी खुलने का इंतिजार रहेगा कैप्टन के करीबी कहे जाने वाले राजकुमार वेल का भी सिद्धू के खेमे में आ गए है मुक्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंग पार्टी के टकसाली नेताओ की नब्स टटोल रहे है पार्टी के पुराने दिगज नेताओ अभी कैप्टन के साथ है और सिद्धू की न्यूक्ती पर खामोशी सादे हुए है दिगज नेताओं से रणनीती के बाद ही कैप्टन का अगला कदम तै होगा जमू कश्मीर में लगातार आतंगी संगठन जम्मू संभाग को निशाना बनाने की साज इश्रच रहे हैं इसके लिए सीमा पार से ड्रोन का सहारा लिया जा रहा है जम्मू में एक बार फिर से ड्रोन दिखाई दिया है एक बार फिर से जम्मू के सत्वारी इलाके में संदिक्द ड्रोन देखा गया है वहीं अभी इलाके में तलाशी अभियान जारी कर दिया गया है प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर मुख्यमंत्री अशोग गहलोत सप्थ हो गए हैं CM गहलोत ने कहा कि अपराद नियंतरन राज्य सरकार की सर्वोच प्राथमिकता है राज्य पुलिस जगन ने अपरादों को अंजाम देने वाले माफिया और गटनाओ को सामप्रताइक रंग देने वाले अपरादियों की धरपकड के लिए प्रभावी अभियान चलाने का निर्देश दिया है सीम गैलोत ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये प्रदेश में कानून व्यवस्ता के स्तिती की गहन समिक्षा की मुक्यमंत्री ने राज्य में हतियार लाइसंस जारी करने की प्रक्रिया को अधिक तर्क संगत एवं पारदर्शी बनाने के लिए नई नीती तयार करने के निर्देश दिये बकरीट का त्योहा राज देश भर में पूरे उत्सा के साथ मनाया जा रहा है बकरीट के मौके पर देश की सभी मस्जिदों में लोग नमाज अदा करने पहुँचे बकरीट की नमाज अदा करते समय कोरोना दिशा निर्देशों का सक्ती से पालन किया गया बकरीद के मौधे पर पीम मोधी राष्टपती रामनात कोविंद राजस्तान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोद समे देश के वड़ी नेताओं ने देशवासियों को ईद की मुबारक बाद दी पियम मोदी ने वकरीद के मौके पर कहा कि इद मुबारक इदूल अजहा की हार्दिक शुपकाम नहीं ये दिन सामुहिक सहानुभूती सद्भाव और अच्छी सेवा में समावेश की भावना को आगे भड़ाए आज प्रदेश भर में इदूल अजहा का पर्वू मनाया गया कोरोना संक्रमन के चलते जामा मजजेद इदगा में सामुहिक नमाज अदा नहीं की गई यहां चार से पांच लोगों की मौजूदगी में नमाज अदा कर रस्म निभाए गई हैसे में समाज जनों ने घरों में ही सामाजिक दूरी की पालना के साथ नमाज अदा की कुर्बानी के लिए खास इस दिन पर बक्रो सही तन्य जानवरों के कुर्बानी की गई दिन भर दावत का सिलसला घरों में जारी रहे गा फोलो किया खास करके एक बार देखने में कोई यह आई कि जिस मज़्जित जावजित जैफुर जोरीवजार के अंदर लाखों की टातात में लोग नमाज अदा किया अगर देए वहां गाइडलाइन को फोलो करते हैं मुक्तसर लोग नमाज को अदा किया यह बहुत बड़ी इसके बात इंपॉर्टन किया कि जो सरकार जो गाइडलाइन की उसकी पालना के भी पिस्टे चार-पांज जन से सारे पॉलन वाज़ात और इमाहों से उपर इथे की नमाज सांके तिक दूट से कम से कम लोग पढ़ें और जादा दा लोग उसी अप्वी कि गई कि लोग इ राजस्तान के कहीं जिलो में मानसून की अच्छी बारिश हुई मौसम विभाग के मताबिक अब बारिश के दौर में कुछ कमी हो सकती है दो दिन के बाद 13 जुलाई को भीलवाडा, बूंदी, कोटा और 24 जुलाई को डूंगरपूर, सिरोही, उदैपूर और जालोर जिलो में भारी बरसात की संभावना है वहीं बरसात के कारण तापमान में भी गिरावट हुई है इस बुलेटिन में फिलाल इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें